जब शनिदेव प्रथम भावस्थ क्रम को देख रहे हों, देवगुरु बृहस्पति अष्टमेश होकर अष्टम भाव में हो, सूर्यदेव की दृष्टि शुरुआती पंद्रह दिनों के लिए जब अपने ही राशि भाव को देख रही हो, तो उस महीने का मासिक राशिफल मार्च 2023 का मासिक चर्चा वृतांत सिंह राशि के जातकों के लिए किस तरह की फल सूचनाओं को सामने रख रहा है, इसका पूरा ही ब्यौरा लेकर हम आपके समक्ष यहाँ उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ जुड़ी हुई चर्चाएं। छह सात मार्च को चंद्रमा का प्रभाव सिंह राशि स्थान में, केतु पराक्रम में, राहु नवमस्त क्रम के साथ में गमन करते हुए सप्तमेश होकर शनिदेव सप्तम भाव में, यानी षष्ठ भाव के अधिपति भी सप्तम भाव में हो गए। बुध की स्थितियां यहाँ 16 मार्च 2023 तक कुंभ राशि स्थान में, इसके बाद बुध नीचस्थ राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। बृहस्पति अष्टमेश होकर अष्टम भाव में ही चल रहे हैं। सूर्यदेव का प्रभाव यानी प्रथम भाव के अधिपति का जो प्रभाव है वो 15 मार्च 2023 तक यहाँ कुंभ राशि स्थान में अपने पुत्र के मूल त्रिकोण में, उसके बाद सूर्यदेव यहाँ बृहस्पति के राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। 31 मार्च 2023 से ही देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां अस्तगत क्रम में आने वाली रहेंगी। शुक्र 12 मार्च 2023 तक यहाँ उच्चस्थ राशि स्थान में रहेंगे और उसके बाद आप ये गौर कीजिएगा कि नवमस्त प्रवेश कर जाएंगे। ये एक योग कारक स्थिति है। दशमेश का नवम भाव में आ जाना योग कारक है। राहु की स्थितियां यहाँ अधिमित्र राशि स्थान में चल रही है, इसकी चर्चा हमने पहले भी की। मंगल बड़े परिवर्तन के साथ हैं। लंबे समय के बाद 13 मार्च 2023 की सुबह से ही मंगल लाभ भावस्थ क्रम में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल की जो एक तरह से पोजीशन है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि सिंह राशि के जातकों के लिए मंगल योग कारक होते हैं। चर्चा की शुरुआत प्रथम भाव के साथ में। शनिदेव की दृष्टि में संघर्ष देने की ताकत है तो वहीं पर व्यक्ति को स्थिर करने की ताकत भी है, यानी कि जहां उसकी डगमगाहट है, मन के भीतर भरोसे की नींव कमजोर हो रही है, तो इमारत कैसे ताकतवर बनेगी। वहीं पर शनिदेव की दृष्टि व्यक्ति को एक स्थायित्व का भाव देती है। सूर्यदेव और शनिदेव आदर्श शत्रु हैं, पिता पुत्र हैं, परंतु शुरुआती तौर पर सूर्यदेव भी अपने ही राशि स्थान को देखने वाले होंगे। इस वजह से गहरी विश्वास की झलक आपके साथ में नजर आने वाली होगी प्रत्येक क्षेत्र विशेष में। ऐसे कामकाज की जिम्मेदारी आपको मिल सकती है जहां आपका अनुभव बुलंदी पर है और वहीं आप किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं। बारंबार इस बात को अपनी स्मृतियों में बनाकर रखिएगा कि पूरी ही ताकत और पूरी ही उजास के साथ उस ओर बढ़ने का जो प्रयत्न है वो अपने साथ आप लेकर चलिएगा और इस बात की टंकण अपने मन के भीतर बारंबार महसूस करने वाले रहिएगा कि जो व्यापारिक जीवन के अंदर लंबे समय से कामकाज अधूरे थे, वहां पुनः अपनी पूरी ताकत के साथ में बढ़ना होगा। ये महीना आपके लिए जागृति का महीना कहा जा सकता है। इस महीने के साथ में आपके जो कामकाज की परख है वो लोग करने वाले होंगे, परंतु वहीं से आपका निखार सामने निकल कर आने वाला होगा। ये याद रखने की आवश्यकता है कि जो 15 मार्च तक का समय है, जहां होली जैसा पर्व भी रहेगा, अपनी पूरी ही रंगत को बिखेरने की जरूरत रहेगी। उसके बाद थोड़े से धीमेपन के साथ चला जा सकता है, परंतु सतत कर्मशील रहने की आवश्यकता होगी। इन 31 दिनों में अवकाश को अवकाश नहीं माना जाए। व्यापारिक जीवन में प्रत्येक दिवस को अपने लिए टास्क ओरिएंटेड देखा जाए तो उसके परिणामों की गूंज लंबे समय तक जीवन के भीतर प्रतिध्वनित होती चली जाएगी। इन 31 दिनों में बारंबार स्वयं को कहिएगा कि हमें अनुशासन पर शासन करना ही है। सूर्य देव जब भी प्रथम भावस्थ क्रम को देखने वाले होते हैं और व्यक्ति जितना डिसिप्लिन में आता चला जाता है, और वहीं शुरुआती 12-13 दिनों के लिए मंगल का वृषभ से प्रभाव, चौथी दृष्टि जो प्रथम भाव पर रहेगी, वो आपके लिए एक और अलग ताकत लेकर आती है। आप यदि टेक्निकल फील्ड, स्पेसिफिकली यदि हम आईटी फील्ड की बात कर लें, जहां मंगल और शनिदेव का प्रभुत्व रहता है, उसमें कम्युनिकेशन जुड़ गया तो बुध का भी प्रभाव रहता है। ऐसी अवस्था स्थिति के साथ में जो बुध का भी प्रभाव है वो बेहद शानदार है। बढ़ते हैं हम धन भाव की ओर, तो जो धनेश होकर बुध यहां व्यापार भाव के साथ में रहेंगे। 16 मार्च 2023 तक जो धनागमन है उसमें वृद्धि है। आप एक सिस्टमेटिक कोऑर्डिनेशन के साथ चल रहे हैं, जो रोटेशन है वो भी बेहतर है। लोगों के साथ में जो पूंजी निवेश करना होता है या कामकाज के अंदर जो लगातार एक प्रक्रिया धनागमन की चलती है और खर्चों की भी चलती है, लोगों को कई बार थोड़े बहुत उधार के साथ भी लेकर चलना पड़ता है, उसमें कोई दुविधा नहीं। परंतु 16 मार्च के बाद आप ऐसी अवस्था में बहुत संभलिएगा। इसी के साथ जो बिजनेस में कई बार रिएक्शंस निकल कर आते हैं कम्युनिकेशन के मीडियम के साथ, 25 वर्षों से एक व्यक्ति के साथ संबंध है, हल्की सी बात के साथ में कड़वाहट आ गई और हमने आज की उस बात की वजह से उन 25 वर्षों के आधार को, आत्मीयता को, स्नेह को भुला कर रख दिया। ऐसे गलती करने से बचिएगा। पारिवारिक जनों के साथ में लोग आपके लिए कहीं ना कहीं नकारात्मकता लेकर आ सकते हैं। अपना ही परिवार जो जड़ है, कोई बाहर का आता है और कहता है कि ऐसी ऐसी स्थितियां आपके बारे में कही जा रही है और आप उसी को स्वीकार कर लेते हैं, इससे बड़ी गलती कई बार व्यक्ति कर नहीं सकता। उससे पूर्णतया संभलने की जरूरत रहेगी। गफलतों में उलझने से बचिएगा। याद रखिएगा कि पारिवारिक जनों से कोई भी मदद ली है, अभी उसको चुका पाने में सक्षम नहीं है, तो जो स्पष्ट तौर पर बातचीत करनी होती है उसे आप अपने साथ ज़रूर बनाकर रखें। ये एक महत्वपूर्ण स्थिति है कि आपके लिए जो फाइनेंशियल गेन की अप्रोच है वो कंसिस्टेंसी के साथ बनी हुई है। आज एक स्तर पर, अगले दिन कुछ भी नहीं, ऐसी अवस्था नहीं। एक फ्लो एक लेवल के ऊपर बना हुआ है जो कहीं ना कहीं आपको स्टेबिलिटी देता चला जाएगा। मानस पटल पर एक तरह से जो स्थिरता होती है वो अंकित प्रतिमान लेकर लगातार चल रही है। ये भी एक अवस्था आपके साथ में रहने वाली होगी। पराक्रम की चर्चा करते हैं। आप ये देखिएगा कि केतु पराक्रम में वृद्धि कर रहे हैं। वहीं शुक्र की स्थितियां जब यहाँ अपने उच्च राशि स्थान पर रहेगी तब भी आपका जो जोशो खरोश है वो देखते ही बनता है। कई बार व्यक्ति एक्सपेक्टेशंस के बियॉन्ड जाकर कामकाज की शुरुआत करता है। ये महीना आपके लिए कुछ वैसा ही है। अटके हुए कार्य पूर्णता की तरफ अग्रगामी है, तो वहीं पर आप ये भी पाएंगे कि जो शुक्र की दृष्टि फिर अपने राशि स्थान पर रहेगी 12 मार्च के बाद से, वहाँ जो आप यानी ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ में जुड़े हुए हैं, ऐसे किसी भी कामकाज में है जहाँ बारंबार प्रेजेंटेशन देने होते हैं, नाम एक अलग गूंज को लेकर बढ़ने वाला हो सकता है। लेखन संबंधी कामकाज पूर्ण हो चुका, पब्लिशिंग की तरफ भी जा चुके, इसके बाद में मार्केटिंग की ज़रूरत है, इसके बाद हमने जो लिखा है उसको लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत है। उस प्रक्रिया में शुक्र वृद्धि देते हैं। रेस्टोरेंट, होटल इंडस्ट्री संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है या फिर टेक्सटाइल के साथ में आप एक्सपोर्ट संबंधी गतिविधियों में हैं, इस महीने को खुद के लिए आप यादगार बनाने वाले हो सकते हैं। बस शुरुआती 12 दिनों में जब तक शुक्र अपने उच्च राशि स्थान में अष्टम में है, अपनी यात्रा को थोड़ा सा ठहराव दीजिएगा। वहीं चतुर्थ की चर्चा करते हैं। आप ये पाएंगे कि चतुर्थ के अधिपति मंगल शुरुआत में दशम भाव में, उसके बाद यहाँ लाभ भावस्थ क्रम में प्रवेश कर जाएंगे। भले ही शत्रु राशि स्थान में है परंतु अंतिम उपचय में है, और वो भी जो वाणिज्य के यानी फाइनेंस के जो अधिपति बुध हैं उनके राशि स्थान में है। जो भी जमीन संबंधी मामले अटके हुए थे वहाँ ये समय अपनी पूरी ही तीव्रता को लेकर चलता है। माता के साथ जो वैचारिक विद्रोह थे अब उसमें कमी आने की शुरुआत होगी। आप उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी समझने वाले होंगे और आपको भी कुछ हद तक समझा जाएगा। वो एक तरह से पॉजिटिव इंडिकेशन है। थोड़ा सा और इन डेप्थ अप्रोच के साथ में चलने की कोशिश करें तो आप ये देखिएगा कि इस समय विशेष के साथ में चलते हुए जो भी कमीशन संबंधी कामकाज होते हैं, इसके अलावा जो कार्य यहाँ एग्रीकल्चर संबंधी स्थितियों में होते हैं, मेडिकल में आप नेटिव प्लेस के साथ कोई भी कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं, वहाँ पर भी आपकी यात्रा देखते ही बनती है। पूरी की पूरी तीव्रता के साथ में ये समय क्रम आपके लिए अद्भुत स्थितियों को निर्मित कर रहा है। हालांकि एजेंसी लाइन में कोई भी नई स्थिति को अपने साथ जोड़ने से बचिएगा।
शनिदेव की दृष्टि यहाँ एक तरह से चतुर्थ भावस्थ क्रम के साथ है, वहाँ थोड़ा सा रुक कर चलने की जरूरत आपके लिए रहेगी। यात्रा बढ़ाते हैं पंचम की ओर, तो पंचमेश होकर जो देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां अष्टम भाव में है, इसी वजह से शिक्षा के लिए विदेश गमन की ओर, किसी अन्य शहर की ओर बढ़ने की आपके लिए गुंजाइश बन रही है। कामकाज में स्थान परिवर्तन आया है और आपको लग रहा है कि अब बच्चों की और स्वयं की भी स्टडीज कहीं ना कहीं हैम्पर हो सकती है, उसमें एब्रप्ट लेवल के ऊपर कुछ ब्लॉकेजेस आ सकते हैं, तो स्वयं को निर्णय के साथ में बहुत ज़्यादा संभालिएगा। स्टॉक मार्केट में ये पूरा ही महीना धीमापन मांग रहा है, जल्दबाजी नहीं। राहु की भी दृष्टि यही कहती है। परंतु एक महत्वपूर्ण बात है, संतान पक्ष की ओर से सुखद खबरें सामने मिलती हुई प्रतीत होंगी। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं, वहां से कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस मन को सुकून एवं संतुष्टि की आभा देते चले जाएंगे। ये भी इस यात्रा का प्रमुख क्रम है जो साथ-साथ चल रहा है। वहीं से हम बढ़ते हैं षष्ठ भाव की ओर। आप ये देखिएगा कि जो फाइनेंशियल बर्डन्स बने हुए थे, लंबे समय से जो मन को व्यथित किए हुए थे, हम कामकाज में रचनात्मक हैं, नएपन को लेकर आना चाहते हैं, मन पर ऋण का बोझ है, कैसे कुछ नया सोचें, बारंबार सुबह उठे, दोपहर को कहीं पहुंचे, शाम को घर आए, एक ही विचार चल रहा है कि बर्डन कैसे कम होगा। उसके जो शुरुआती सॉल्यूशंस है वो आपको यहाँ मिलने वाले हो सकते हैं। यहाँ पर गौर करने की ज़रूरत रहेगी कि जो शत्रु पक्ष लंबे समय से हावी था वो अभी भी हावी रह सकता है, परंतु उनके साथ तालमेल बिठाने की अवस्थाओं में आप होंगे। कफ प्रधान रोग पत्नी पक्ष या फिर पति पक्ष को परेशान कर सकते हैं, यानी कि गृहस्थ पक्ष के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। स्वयं के लिए घुटनों से संबंधित जो तकलीफ लंबे समय से सता रही थी वह रिलीफ और रिलैक्सेशंस मिलने वाले हो सकते हैं। ये भी आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशन रहेगा। परंतु ये जरूर गौर कीजिएगा कि यहाँ जो मानसिक स्वास्थ्य है वो अब समृद्धि की तरफ जा रहा है, और जब व्यक्ति मानसिक स्वास्थ्य में समृद्धि की तरफ जाता है तो अपनी यात्रा को एक अलग पूर्णता देने वाला होता है। सप्तम की चर्चा करते हैं तो शशयोग निर्मित है। इसी के साथ में बुध की अवस्था भी शुरुआती तौर पर मित्र राशि स्थान में मित्र ग्रह के साथ में रहने वाली होगी। बुधादित्य भी बनेगा। इस वजह से ये एक बात बारंबार स्वयं को बताइएगा कि इस यात्रा के साथ में आर्थिक तौर पर आपके लिए वृद्धि निहितार्थ रहेगी। व्यापार में गृहस्थ पक्ष के साथ में सामंजस्य ठीक-ठाक स्थितियों में बना हुआ है। आपके डोमिनेशन को जब अगला व्यक्ति स्वीकार कर लेता है तो स्थितियां अपने आप ही चलती चली जाती है। कुछ ऐसा ही है ये महीना, परंतु आप भी सेल्फ जस्टिफिकेशन से बचकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। सेवेंथ हाउस के लिए हम थोड़ी सी डेप्थ में चर्चा करते हैं तो बिजनेस पार्टनरशिप में भी अब निर्णय लिए जा सकते हैं। जो भी कामकाज वर्षों की नींव के साथ में शुरू होंगे, महीनों बाद ब्रेक इवन पर पहुंचेंगे और कुछ वर्ष में ही हम लाभ की तरफ पहुंचेंगे, ऐसी यात्रा है। तब भी स्वयं को ये कहेंगे कि हमें उस यात्रा की नींव रखने की ज़रूरत है, ऐसे कामकाज की ओर बढ़ा जा सकता है।
अष्टम की बात करें तो जो ले ऑफ संबंधी फियर सता रहे थे, छोटी छोटी बातें मन को भयाक्रांत किए हुए थे, उससे मुक्त होकर आप चलने वाले होंगे। परंतु जैसे ही सूर्यदेव अष्टमस्थ प्रवेश करते हैं, ये अष्टम के दोष से युक्त होंगे। इसी वजह से जो आत्मविश्वास शुरुआती दिनों में बना हुआ है, यानी कि पंद्रह मार्च तक बना हुआ है, वो अति आत्मविश्वास में बदल सकता है। वर्षों से एक ही कामकाज करते आए हैं, कोई हमें क्या सिखाएगा, क्या नयापन इसमें लेकर आएंगे, ये बातें जब व्यक्ति बेफिक्री में कहता है तो खुद के लिए एक तरह से नकारात्मकता को लेकर आता है। उससे आप पूर्णतया संभलिएगा। विदेश संबंधी संभावनाओं का अद्भुत द्वार यहां सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए सामने है, जिसको चेष्टाओं के बल के साथ लेकर चलने की जरूरत रहेगी। मेटल संबंधी कामकाज में जिस यात्रा को आप स्वयं के लिए देखना चाहते हैं उसमें रुकने की गुंजाइश नहीं है। जब व्यक्ति के कर्म को सकारात्मक गूंज मिल रही हो, जीवन बारंबार ये कह रहा हो कि अब बढ़ना है, अब रुकना नहीं है, थकने की गुंजाइश नहीं है, हमारे प्रेजेंटेशन का बेस स्वास्थ्य संबंधी धारा कामकाज के अंदर लोगों का विश्वास जब चरमोत्कर्ष लिए हुए हो और व्यक्ति वहां अपने कंफर्ट में रह जाता है, जीवन का बहुत बड़ा नुकसान कर जाता है। उससे आप बचिएगा। निरंतर अपनी रफ्तार को आप बनाकर रखें। वहीं नवम की चर्चा करें तो आप ये पाएंगे कि शुक्र अपने उच्चस्थ राशि स्थान से निकलकर जब मंगल राशि स्थान में प्रवेश करने वाले होंगे तो पुनश्च है अपने ही राशि भाव को देखने वाले होंगे। यहां आध्यात्मिक प्रगति उस स्तर पर नहीं है, भौतिकता हावी है। इसी वजह से जो भी फैसिनेशन के साथ डिसीजन होते हैं वो लगातार आपके साथ में चल रहे हैं। जब भी व्यक्ति हायर एजुकेशन की तरफ जाए फैसिनेशन हो, जब भी व्यक्ति नए कामकाज की तरफ जाए वहां भौतिकता के भटकाव हो, तो वो अंततोगत्वा पाएगा क्या? कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन, उससे आप संभलिएगा। परंतु आकस्मिक तौर पर जो निर्णय यहां आप विजुअलाइज करेंगे उस और बढ़ने में कहीं पर भी सोचने की जरूरत नहीं है। आपको अनुभव इतना सहयोग नहीं दे रहे हैं, ये पुनः निवेदन करेंगे। परंतु पहले भाग्येश कर्म में और उसके बाद में लाभ में रहेंगे। मंगल की बात कर रहे हैं और शनिदेव की जो दृष्टि है वो अपने नीचस्थ राशि स्थान पर है। इसी वजह से बिना संघर्ष के ये महीना बहुत कुछ नहीं देने वाला, संघर्ष करवाएगा, उसके साथ में ही हर्ष के साथ में आपको बहुत कुछ देकर जाने वाला होगा। मार्च 2023 एक तरह से जो फाइनेंशियल ईयर की एंडिंग का बेस रहता है, अटमोस्ट पॉजिटिव नोट के साथ में चल रहा है। चर्चा दशम भावस्थ क्रम की, दशमेश पहले अष्टम में फिर नवम में रहेंगे। कामकाज के अंदर जो 12 से 31 मार्च तक की रौनक है वो देखते ही बनती है। एग्जिस्टिंग वर्किंग बेस के साथ में आप बेहतरी को लेकर आने वाले होंगे। हल्के फुल्के एड ऑन की तरफ बढ़ा जा सकता है। शनिदेव की भी सपोर्ट की पोजीशन और दशम भाव की भी सपोर्ट की एक अप्रोच बनी हुई, जो आप यहाँ पिता के साथ किसी भी कामकाज के अंदर नएपन की ओर जाना चाह रहे थे उस ओर भी रफ्तार के साथ में बढ़ा जा सकता है। दुविधा के कोई भी सिरे अंकित नहीं है। नौकरी पेशा जीवन में कुछ भी नयापन सामने आ रहा है, परंतु हम एक तरफ स्टेबिलिटी की ओर हैं, पैसिव इनकम सोर्स जनरेट कर चुके हैं, लग रहा है कि जॉब में चेंज की तरफ चले जाएं।
स्वयं को थोड़ा सा रोकने की ज़रूरत यहाँ पर रहेगी। स्थायित्व जीवन का आधार है। अंततोगत्वा व्यक्ति सारी ही भागदौड़ के बाद सुकून और शांति चाहता है। इस एक बात को अपने भीतर तक आप स्थापित करके चलिएगा। लाभ भाव की चर्चा करें तो पुण्य फलों का उदय उस स्तर पर नहीं है, परंतु शुरुआती तौर पर बुध बेहद शानदार स्थितियों में है। इसी वजह से आपके लिए फाइनेंशियल गेन के रिदम यहाँ कंसिस्टेंसी के साथ में एस्टेब्लिश रहने वाली होगी। व्यापार में जो एक स्थायित्व आना चाहिए, जो निर्णय लिए हैं, खुद को ही ये मालूम चलना चाहिए सही है, वो एक यात्रा अब सामने, परंतु संतान पक्ष के साथ यहाँ छोटी-छोटी बातों में उतार चढ़ाव से आप बचिएगा। हालांकि उनकी तरफ से सुखद खबरें हैं, परंतु कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्शंस डिस्टर्ब कर सकते हैं। द्वादश की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति द्वादश भाव को देखते हुए खर्चों पर नियंत्रण, विदेश संबंधी कार्यों में वृद्धि, जो भी कोर्ट कचहरी संबंधित मामला थे वहाँ रिलीफ के साथ आप चल रहे हैं। इसी वजह से द्वादश भाव एक तरह से सुकून भरे स्तर को निर्मित करता चला जा रहा है। तो ये था सिंह राशि के जातकों के लिए मार्च 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।